हेलो स्टूडेंट्स, अपने 11th CBSE और 12th RBSE के सिलेबस से रिलेटेड एक बायोलॉजी का बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कर रहे थे, पादपों में खनिज पोषण, जिसमें अपने लास्ट वीडियो तक जो 17 एसेंशियल एलिमेंट होते हैं प्लांट्स के लिए, अनिवार्य तत्व होते हैं, उनका विभिन्न तरीके से जो क्लासिफिकेशन किया गया है, वर्गीकृत किया गया उनको, वो देख लिया था। अब अपने इस वीडियो के अंदर इन 17 तत्व जो हैं इनके बारे में एक एक करके डिस्कस करेंगे कि मेनली अपने क्या है कि एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं इनसे और अपने जो सिलेबस से रिलेटेड है उसमें अपने को हर एक तत्व के बारे में चार या पांच बातें हैं जो मेन अपने को पता होनी चाहिए। सबसे पहले अपने को पता होना चाहिए कि जिस तत्व को अपने पढ़ रहे हैं प्लांट उसका अवशोषण, एब्जॉर्प्शन किस फॉर्म में करते हैं, यहाँ से अपने को क्वेश्चन बन सकता है। सेकंड, प्लांट के किस भाग का वो तत्व मेन कंपोनेंट है यानी मुख्य घटक है, तो ये दूसरी बात पता होनी चाहिए। कुछ अपने चीज़ें जो इम्पोर्टेंट है उस मिनरल्स की या खनिज की, वो नोट लगाकर उसमें नोट करेंगे। और अगली चीज़ जो अपने को चौथी पता होनी चाहिए वो उस प्लांट में उस तत्व की कमी से यानी कि न्यूनता से कौन-कौन से लक्षण जो हैं वो उत्पन्न हो सकते हैं, ये पता होनी चाहिए। और अगर उस तत्व की कमी से कोई स्पेसिफिक रोग जो नाम से दिया गया हो, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें, तो ये अपने को इससे रिलेटेड बातें देखनी है। तो इसी क्रम में अपने इस इन सभी को पढ़ेंगे। ओके, तो शुरू करते हैं सबसे पहले। तो आप देखिए मैंने तीन तत्व जो इकट्ठे लिखे हुए हैं, first, second, third, carbon, hydrogen and oxygen. Carbon और ऑक्सीजन जो है वो प्लांट जो गैसीय आदान प्रदान करते हैं वातावरण के साथ, उसके द्वारा वो इन तत्वों की अपने लिए पूर्ति कर लेते हैं। डायरेक्टली वातावरण से ही इनको क्या कर लिया जाता है, ग्रहण कर लिया जाता है। जबकि बचा हुआ जो हाइड्रोजन है उसको जल के रूप में क्या कर लिया जाता है, अवशोषित प्लांट करते हैं। मोस्टली इन तीन जो हैं ये कार्बन हुआ, हाइड्रोजन हुआ, ऑक्सीजन हुआ, मैंने पीछे भी बताया था, क्योंकि ये एनवायरनमेंट से ही दो तो जो है डायरेक्टली प्लांट्स को अवेलेबल होते हैं, तीसरा जो है वो वाटर के थ्रू अवेलेबल हो जाता है, तो इनको अखनिज तत्व, नॉन मिनरल्स एलिमेंट भी कहा जाता है। और पादपों को इन तत्वों की सामान्यतः कभी भी न्यूनता नहीं होती। ओके, तो नेक्स्ट अपने बात करते हैं फोर्थ नंबर एलिमेंट की, नाइट्रोजन। तो इसमें ये अपने यहाँ से शुरू होता है मेन ये जो अपना टॉपिक है। तो सबसे पहले नाइट्रोजन के बारे में अपने अवशोषण देखेंगे, फिर मुख्य घटक, कुछ बातें इससे रिलेटेड नोट में लिखी हुई मिलेंगी, और ये न्यूनता के लक्षण। ओके, तो सबसे पहले अपने अगर बात करें अवशोषण की, तो नाइट्रोजन का जो अवशोषण है प्लांट, वो नाइट्रेट की सबसे ज़्यादा जो अवशोषण करते हैं वो किस फॉर्म में करते हैं, नाइट्रेट की फॉर्म में करते हैं, एन ओ थ्री माइनस आयंस की फॉर्म में करते हैं।
कम करते हैं उससे थोड़ा तो वो नाइट्राइट की फॉर्म में करते हैं, एन ओ टू माइनस। और बिल्कुल अपवाद स्वरूप यानी बहुत ही रेयर अगर एब्जॉर्प्शन करते हैं तो वो अमोनियम आयंस के रूप में करते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो एब्जॉर्प्शन है वो नाइट्रेट की फॉर्म में होता है, उससे कम बहुत ही कम होता है ये भी नाइट्राइट भी, और अपवाद स्वरूप ही जो होता है वो अमोनियम आयंस की फॉर्म में होता है। ओके, नेक्स्ट नाइट्रोजन जो है वो प्लांट के इन भागों का मुख्य घटक है। अमीनो अम्लों का मुख्य घटक नाइट्रोजन होता है, प्रोटीन में नाइट्रोजन प्रेजेंट होती है, क्लोरोफिल में वैसे तो मुख्य घटक मैग्नीशियम होता है, लेकिन अपने जब टेंथ चैप्टर में फोटोसिंथेसिस वाले में क्लोरोफिल की स्ट्रक्चर पढ़ेंगे तो वहाँ देखेंगे कि मैग्नीशियम को चारों ओर से चार वहाँ नाइट्रोजन के मॉलिक्यूल भी अपने को दिखेंगे। तो ये पर्णहरित में भी पाया जाता है, विटामिन में होता है नाइट्रोजन, हार्मोन जो होते हैं उनका ये मुख्य घटक होता है। अब नोट, नोट में नाइट्रोजन के बारे में अपने को दो बातें याद रखनी है। सबसे पहली, जो रासायनिक उर्वरक होता है यूरिया, वो नाइट्रोजन का प्लांट्स के लिए मुख्य स्रोत है। अपने खेतों में यूरिया डालते हैं, आपने देखा ही होगा, और उससे उनको जो नाइट्रोजन की आपूर्ति होती है। ओके, सेकंड बात जो अपने नोट में याद रखनी है वो है नाइट्रोजन की आवश्यकता जो है वो प्लांट के जो विभज्योतकी क्षेत्र होते हैं, विभाजनशील क्षेत्र होते हैं, उनको सबसे ज़्यादा होती है। यानी कि जो जहाँ विभज्योतकी उत्तक प्रेजेंट होते हैं, बिल्कुल जो टिप पार्ट होते हैं रूट या स्टेम के, तो वहाँ नाइट्रोजन की सबसे ज़्यादा ज़रूरत प्लांट को होती है। ओके, अब अगर बात करें इसकी न्यूनता के लक्षण के, सिम्टम ऑफ डेफिशिएंसी के, तो सबसे पहला जो लक्षण दिखाई देता है, ये मोस्टली जो पहला लक्षण आपको लिखा हुआ मिल रहा है, ये लगभग लगभग सभी जो अपने एलिमेंट पढ़ेंगे, मिनरल्स पढ़ेंगे, सभी में ये मिल जाएगा। हरिमहीनता। हरिमहीनता का मतलब है, हरिम का मतलब हरा, हीनता का मतलब गायब हो जाना, यानी कि इसकी कमी से पादपों में हरा रंग जो है वो गायब हो जाता है। और हरा रंग किसका होता है? पत्तियों का होता है। पत्तियों का हरा रंग जो होता है वो पर्णहरित के कारण होता है, क्लोरोफिल के कारण। तो इसका मीन्स ये हुआ कि इनका जो क्लोरोफिल है, पर्णहरित है, इस तत्व की कमी से उसका विघटन हो जाएगा, वो टूट जाएगा। ओके, तो हरिमहीनता जो है वो पहले तो पुरानी पत्तियों में दिखाई देती है, जो नीचे की पत्तियां होती हैं, उसके बाद फिर ये नई पत्तियों में अगर कमी रहे लगातार तो नई पत्तियों में भी हरिमहीनता उत्पन्न हो जाती है। अब जो बात बताई वो लिखी हुई है कि पर्णहरित जब विघटित होता है, टूटता है, तो इसके कारण एंथोसाइनिन नाम का सब्सटेंस बनता है। और ये एंथोसाइनिन जो है ये पिंकिश कलर का, गुलाबी रंग का, येलो कलर का या नारंगी कलर का, किसी भी रंग के अपने जो पैचेज हैं, धब्बे हैं, वो यहाँ पर शो कर सकता है। ओके, थर्ड जो इसकी न्यूनता से लक्षण होता है वो होता है पार्श्व कलिकाओं की प्रसुप्ति बढ़ना, यानी पार्श्व कलिकाएं जो हैं वो एजिटी पड़ी रहती हैं, उनमें किसी तरह की कोई ग्रोथ, जर्मिनेशन वगैरह आगे ग्रोथ जो है वो रुक जाती है उनकी। प्रसुप्ति का मतलब होता है कि आगे ग्रोथ ना हो जाना, होना, रेस्पायरेशन वगैरह जो है वो क्रिया बहुत ही मंद हो जाना। जैसे अपने घरों में बीज सामान्यतः देखते हैं आप, गेहूं देखते हो, स्टोर करके रखते हो, तो वो प्रसुप्ति अवस्था में पड़े रहते हैं। जब तक अपने उसको वापस खेतों के अंदर पानी वगैरह ज़मीन को देकर उसमें लगाएंगे नहीं, तब तक वो जर्मिनेट नहीं होते। इसको बोलते हैं प्रसुप्ति, डोरमेंसी। ओके, और लास्ट जो है इसकी कमी से पौधे जो है वो क्या रह जाते हैं, बौने रह जाते हैं। क्योंकि अभी बताया था ये मुख्यतः कौन से क्षेत्रों में प्रेजेंट होता है, विभज्योतकी क्षेत्रों में। और अगर विभाजन नहीं होगा तो फिर पौधे क्या रह जाएंगे, स्टंटेड या बौने रह जाएंगे। ओके, अगला जो अपने पास मिनरल्स है वो है फॉस्फोरस। इसमें भी यही बातें, जो पहला पॉइंट लिखा हुआ है ये अवशोषण से है, जो दूसरा लिखा हुआ है ये मुख्य घटक से है, जो आगे लिखा हुआ है ये नोट है, और इधर जो लिखी हुए हैं ये न्यूनता के लक्षण है। ओके, तो सबसे पहले तो अगर बात करें फॉस्फोरस के अवशोषण की, तो फॉस्फोरस का अवशोषण जो है वो plants H two P O four minus ions के रूप में या H P O four minus two ions के रूप में करते हैं, तो ये अपने को याद होना चाहिए। अब मुख्य घटक, मुख्य घटक जो है ये फॉस्फोलिपिड, आपको पता है जो सेल मेम्ब्रेन होती है उसमें फॉस्फोलिपिड्स प्रेजेंट होते हैं, तो फॉस्फोलिपिड्स का ये मुख्य घटक है। न्यूक्लिक एसिड, डीएनए, आरएनए की स्ट्रक्चर आपने इलेवेंथ में पढ़ी होगी, वहाँ आपने देखा होगा फॉस्फेट प्रेजेंट होता है। कोएंजाइम का मुख्य घटक है ये एनएडी, निकोटिनामाइड एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड इसमें प्रेजेंट होता है ये। उसके बाद एनएडीपी, एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ये इसके आगे फॉस्फेट लग जाएगा बस, एडीपी, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट आदि, इनका ये क्या है, मुख्य घटक है, तो ये अपने को याद होना चाहिए। अब नोट में, नोट में पहली बात अपने को ये याद रखनी है एक कि फॉस्फोरस जो होती है उसका प्लांट जब एब्जॉर्ब करता है, अवशोषण करता है रूट्स के द्वारा, तो वो अवशोषण अकार्बनिक रूप में होता है, मतलब फॉस्फेट के साथ कार्बन जो है वो उपस्थित नहीं होती। अब जैसे ही जड़ों ने उसका अवशोषण किया तो जड़ों जड़ें जड़ों से वो पदार्थ स्थानांतरित होकर पादप के सभी भागों तक पहुंचेगा, तब भी उसका जो स्थानांतरण है वो अकार्बनिक रूप में ही होता है, मतलब उसके साथ कार्बन जो है उपस्थित नहीं होती। लेकिन जब ये पादपों में पाया जाएगा, अपने को मिलेगा कंपाउंड के रूप में, यौगिक के रूप में, तो अपने को ये कौन से रूप में मिलता है, कार्बनिक रूप में मिलता है। यानी कि इसका अवशोषण और स्थानांतरण जो है वो तो अकार्बनिक रूप में होता है, लेकिन अपने को प्लांट में ये कार्बनिक रूप में मिलेगा। ओके, अब इसकी न्यूनता से कौन-कौन से लक्षण उत्पन्न होते हैं फॉस्फोरस की, तो पहला जो है वो है बौनापन, यानी इसकी कमी से पादप जो है वो कैसे रह जाते हैं, साइज में छोटे रह जाते हैं, बौने रह जाते हैं। सेकंड एंड थर्ड जो है ये अपने लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, इसके लिए सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा अपने लिए, एक नंबर का क्वेश्चन यहाँ से अच्छा बनता है।
अगर किसी प्लांट में फॉस्फोरस की अत्यधिक कमी हो जाएगी तो पत्तियों में और फलों में उत्तक क्षय क्षेत्र, नेक्रोटिक रीजन का क्या हो जाएगा, हाँ निर्माण हो जाएगा। अब ये उत्तक क्षय क्षेत्र क्या होते हैं कि फलों के अंदर या पत्तियों के अंदर कुछ स्थानों पर कोशिकाओं का जो समूह है, उत्तक हैं, वो नष्ट हो जाएंगे, जिससे वहाँ पर गहरे भूरे रंग की या गहरे काले रंग की स्ट्रक्चर पैचेस जो हैं धब्बे से क्या हो जाते हैं, बन जाते हैं। इसको मैं आपको आगे डायग्राम के थ्रू भी समझाऊंगा, दिखाऊंगा। तीसरा जो है, इसकी कमी से जो पत्तियां हैं वो डिस्टॉर्टेड हो जाती हैं, विकृत हो जाती हैं। विकृत का मतलब होता है जो उनकी वास्तविक शेप होती है उस शेप में वो नहीं रहती, वो किनारों से और आगे वाले भाग से नीचे की ओर क्या हो जाती है, मुड़ जाती हैं। इसका भी अपने डायग्राम देखेंगे अभी आगे। फोर्थ जो इसकी न्यूनता के लक्षण हैं वो है कैम्बियम सक्रियता कम। कैम्बियम आपको पता है प्लांट में सेकेंडरी ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, तो अगर कैम्बियम की सक्रियता कम हो जाएगी तो फिर प्लांट में सेकेंडरी ग्रोथ भी क्या होगी, प्रभावित होगी। तो ये फॉस्फोरस की कमी से, न्यूनता से होने वाले लक्षण हैं। अब इसके अपने डायग्राम देखते हैं। ये देखिए, ये आपको जो ये फ्रूट पर ये नेक्रोटिक रीजन दिख रहे हैं, ये लीव्स पर दिख रहे हैं, तो ये किसकी कमी से होते हैं, ये फॉस्फोरस की कमी से ऐसे जो रीजन हैं उनका निर्माण हो जाता है। तो यहाँ से एक नंबर का ये बढ़िया क्वेश्चन बनता है, किस खनिज तत्व की कमी से पत्तियों व फलों में नेक्रोटिक रीजन या उत्तक क्षयी क्षेत्रों का निर्माण हो जाता है, तो ये फॉस्फोरस। ओके, और सेकंड आपने बताया था कि पत्तियां विकृत हो जाती हैं, तो ये देखिए कि पत्तियां जो हैं ये इस प्रकार, ये देखो मुड़ी हुई पत्तियां जो किनारों से ये अंदर की ओर मुड़ जाती हैं, उनकी शेप जो है वो वास्तविक शेप नहीं रहती, डिस्टॉर्टेड बोलते हैं इसको, लीव्स बिकम डिस्टॉर्टेड। ओके, तो ये फॉस्फोरस था। नेक्स्ट अपने अगला जो तत्व है बात करें तो वो है पोटेशियम के। इसका सबसे पहले अवशोषण, तो इसका अवशोषण जो है वो प्लांट के प्लस आयनों के रूप में करते हैं। घटक जो है ये मुख्यतः कोशिका द्रव्य का घटक है, इसका घटक है कोशिका द्रव्य का। अब जो नोट की बात थी, नोट लिखते हैं अपने, तो पादपों में कुछ क्रियाएं हैं जिसमें पोटेशियम जो है वो विशेष प्रकार का अपना योगदान देता है। ये भी अपने लिए इंपॉर्टेंट है। कौन कौन सी क्रियाएं हैं पोटेशियम से रिलेटेड, तो पहली जो क्रिया है वो है ऋणायन उदासीनीकरण। देखो नॉर्मल सी बात है कि इस पर जो आवेश है वो पॉजिटिव है, तो ये ऋणायन को उदासीन करने का काम करेगा, तो ऋणायन उदासीनीकरण। कला अभिगमन यानी कि कोशिका झिल्ली के आर पार जो आवागमन होता है, इसका अभिगमन जिसको बोलते हैं, उसमें ये काम करता है। कुछ एंजाइम जो हैं उनके सक्रियण में काम करता है, एंजाइम एक्टिवेटर के रूप में भी ये काम करता है। परासरण विभव, परासरण विभव जब अपने परासरण वाला चैप्टर पढ़ा था तो वहाँ देखा था कि परासरण क्या होता है, तो ये परासरण विभव में हेल्प करता है। रंध्रों का खुलना व बंद होना, ये भी आप कर चुके हो, स्टोमेटल मूवमेंट, जब अपने रंध्रों का खुलना व बंद होना के प्लस साइन थ्योरी पढ़ी थी तो वहाँ आया था।
बीजों व फलों की सामान्य वृद्धि के लिए भी पोटेशियम आयन जो है वो जरूरी होते हैं। और पोटेशियम आयन भी जो है वो मुख्यतः विभज्योतकी क्षेत्र जो होते हैं ये उन्हीं से रिलेटेड होते हैं। ये तीनों ही तत्व जो हैं एन पी के, जिनको आप क्रांतिक तत्व भी कहते हो, क्रिटिकल एलिमेंट भी कहते हो, तो इनकी पादप को सबसे ज़्यादा जो है वो आवश्यकता होती है। ओके, अब पोटेशियम की कमी से, न्यूनता से कौन-कौन से लक्षण दिखाई देंगे प्लांट में? तो पोटेशियम की कमी से होने वाला सबसे जो पहला लक्षण है वो है पत्तियां जो है वो विकृत हो जाती हैं, कुरबरित हो जाती हैं। कुरबरित होने का यहाँ पर आ, मतलब ये है कि पत्तियां जो है उस पर आपको सफ़ेद रंग के या किसी और येलो कलर के पैचेज, धब्बे दिखाई देते हैं और वो जो पत्ती है वो देखने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। और ऐसी कोई भी स्ट्रक्चर, ऐसा कोई भी रूप जो अच्छा ना हो उसको अपने कुरबरित रूप बोलते हैं, मोल्ट बोलते हैं। तो इसकी कमी से पत्तियां जो है वो मोटल्ड हो जाती हैं। तो ये भी अपने आप को डायग्राम आगे दिखा दूंगा मैं। सेकंड मुख्यतः हरिमहीनता, कि इसकी कमी से जो है वो पत्तियों का जो पर्णहरित है उसका विघटन हो जाता है, तो हरिमहीनता उत्पन्न होती है। नेक्स्ट, इसकी कमी से पत्तियों तने की वृद्धि रुक जाती है और तना अगर वृद्धि नहीं करेगा तो प्लांट जो है वो चौड़ाई में थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, जिससे वो शूप के आकार का हो जाएगा, बुशी शेप्ड हो जाएगा, शूपाभ हो जाता है। तो ये लिखा हुआ है। और इसकी कमी से, पोटेशियम की कमी से प्लांट की रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है उसमें भी क्या आ जाती है, कमी आ जाती है। और यहाँ याद रखना है आपको कि एन पी के इनको क्रांतिक तत्व या क्रिटिकल एलिमेंट कहा जाता है। और ये क्वेश्चन 2019 के RBSE एग्जाम में पूछा जा चुका है। ओके, अब जो मॉडल बताया था पत्तियां कुरबरित हो जाती है, तो ये आप देख सकते हो इस पर ये इस प्रकार के जो हैं ये लग बन जाते हैं, तो इनको बोलते हैं कुरबरित पत्तियां। ओके, नेक्स्ट अपने अगले मिनरल्स की बात करें तो वो है कैल्शियम। ये अपने प्राथमिक वृहत पोषक जो है वो पीछे कंप्लीट हो गए। अब अपने द्वितीयक वृहत पोषक जो कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर, तो उसमें पहला जो है वो है कैल्शियम। तो कैल्शियम का जो अवशोषण है वो प्लांट्स कैल्शियम आयनों के रूप में करते हैं, सी ए प्लस टू आयनों के रूप में करते हैं। लेकिन कैल्शियम मिट्टी में एस्क के रूप में मिलता है। और कौन कौन से एस्क हैं कैल्शियम के? एपेटाइट, कैल्साइट व डोलोमाइट एस्क के रूप में ये मिट्टी से मिलता है। अब मुख्य घटक कैल्शियम जो है वो कोशिका भित्ति की मध्य पटलिका जो होती है, मिडल लेमिला, उसका मुख्य घटक होता है। ये आपने कोशिका वाले चैप्टर में पढ़ा होगा इलेवेंथ में कि कोशिका भित्ति की जो मध्य पटलिका है जब ये घुलती है, कैल्शियम या मैग्नीशियम पेक्टेट जो जब घुलती है तो इसके कारण जो फ्रूट हैं उनमें सॉफ्टनेस आती है, वो लचीलापन आता है, फ्रूट जिससे सॉफ्ट बनते हैं। ठीक है, तो ये मुख्य घटक होता है कैल्शियम कोशिका भित्ति की मध्य पटलिका का। नोट में ये कुछ और भी कामों से रिलेटेड है कैल्शियम। ये प्लांट में कोशिका विभाजन व विवर्धन को प्रेरित करता है, न्यूक्लिक अम्लों को डी प्रोटीन से जोड़ता है, ये कार्बोहाइड्रेट व अमीनो अम्लों के परिवहन, पादप में जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना है उसके परिवहन में भी ये सहायता करता है।
यहाँ एक इंपॉर्टेंट लिखा हुआ है, ये 2019 में पूछा भी जा चुका है एक नंबर में, इसकी मतलब कैल्शियम तथा बोरोन अगर प्लांट में इसकी कमी हो जाएगी तो इसके लक्षण जो है वो सबसे पहले पौधे की जो अग्रस्थ कलिकाएं होती हैं, बिल्कुल जो टॉप की बड्स होती हैं, उसकी टॉप पर बड्स होती हैं, उन पर दिखाई देते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था 2019 के एग्जाम में, पौधे की अग्रस्थ कलिकाओं में लक्षण किन तत्वों की कमी से उत्पन्न दिखाई देते हैं या उत्पन्न होते हैं, तो कैल्शियम और बोरोन आंसर था इसका। ओके, अब इसकी न्यूनता के लक्षण देखें तो एक तो सेल वॉल जो है उसका लचीलापन समाप्त हो जाता है। सेकंड, पत्तियां जो है वो विकृत हो जाती हैं, विकृत होकर पत्तियों के जो शीर्ष भाग होते हैं, बिल्कुल टिप पार्ट होता है पत्तियों का, वो आगे से नीचे की ओर झुक जाता है, जिसको कहा जाता है अंकुशित शीर्ष। क्या कहा जाता है? अंकुशित शीर्ष, ये लिखा हुआ है यहाँ पे। तो पत्तियां जो है वो विकृत हो जाती हैं, डिस्टॉर्टेड हो जाती हैं और उनका जो शीर्ष है वो नीचे की ओर झुक जाता है। इसको भी आप डायग्राम से देख सकते हो, ये आप देख सकते हो कि पत्तियों के जो शीर्ष पार्ट हैं, आगे वाला भाग है, वो नीचे की ओर क्या हो रहा है, बेंड हो रहा है। ओके, तो इस रोग को अंकुशित शीर्ष बोलते हैं और ये किसकी कमी से होता है, कैल्शियम की कमी से होता है। ओके स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। अगले जो जितने मिनट्स बचे हैं उनका अपने डिस्कस जो है वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you.